नमस्कार, आज मैं आपको leather belt के बारे में बताने जा रहा हूं और ये वादा करता हूं कि अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा तो आपको पूरे इंडिया में कहीं भी किसी भी होलसेल मार्केट में आप अपनी इस leather belt को बेच सकते हो। और ये कोई भ्रम फैलाने वाला वीडियो नहीं है, जेन्युइन है। और लास्ट तक आप जब अगर इस वीडियो में बने रहोगे तो आप खुद देखोगे कि हाँ, कितना परफेक्टली हम वर्क कर सकते हैं leather belt में और कैसे leather belt आप पूरी इंडिया में सस्ते से सस्ती बना सकते हो या ख़रीद सकते हो। और उसका लॉजिक भी बताऊंगा कि क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर आप leather की बात करते हो और leather belt की बात करते हो तो मैं ये बताता हूँ कि पूरे इंडिया में दो ऐसी प्लेसेस हैं जहाँ पे leather मैन्युफैक्चरिंग होती है, leather का प्रोसेस होता है। वो दोनों में से एक है kanpur और दूसरा है कलकत्ता। पूरे इंडिया में कहीं भी कहीं भी अगर पशु की मृत्यु होती है या वो मरता है तो वो किसी भी प्रोसेस से लास्ट में इन दो शहरों में ही आता है। उसकी जो खाल है, उसका जो leather है, वो इन्हीं दो शहरों में आता है। और kanpur मैं जहाँ रहता हूँ, मैं खुद kanpur में रहता हूँ, तो मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ कि यहाँ पे leather की इतनी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं कि आपको गाड़ियों से भी ट्रेवल करना पड़ेगा, तब जाके आप उन पूरी फैक्ट्रियों को घूम सकते हो। चलिए इसको छोड़ते हैं। तो मैं ये बताता हूँ कि क्यों क्यों आपको leather की बेल्ट यहाँ पे सबसे सस्ती पड़ेगी kanpur में, और कहाँ पड़ेगी ये भी मैं बता रहा हूँ। kanpur में जाजमऊ है, ठीक है, और जाजमऊ में एक जगह है संजय नगर, ठीक है, संजय नगर याद रखना, आप बहुत ध्यान से सुनिए। इसके इस इस जगह के चारों ओर लगभग लगभग एक डेढ़ किलोमीटर दो किलोमीटर के दायरे में कई ऐसे लड़के हैं जो यंगस्टर हैं, जो छोटी छोटी अपनी वर्कशॉप चलाते हैं और leather belt बनाते हैं। देखिए, किसी शॉप के चक्कर में मत फंसिएगा। किसी शॉप, बहुत सारी शॉप हैं जो जाजमऊ अगर आप आओगे, कहीं से भी इंडिया से आ रहे हो, kanpur के जाजमऊ में संजय नगर याद रखना, ठीक है, कहीं से भी आप आ रहे हो तो जब आप जाओगे तो आपको कई सारी शॉप्स दिखेंगी, बेल्ट की शॉप दिखेगी, शूज़ की शॉप दिखेगी, वो सब कुछ नहीं है। आप वहाँ से अगर कोई प्रोडक्ट लोगे तो आपको कभी भी फ़ायदा नहीं होगा। यानी कि आपको अगर अपने यूज़ के लिए चाहिए तो ठीक है, नहीं तो होलसेल के लिए आपको चाहिए या आप पूरे इंडिया में बेचना चाहते हो तो आपको उन कारखानों से लेना होगा जो छोटे-छोटे कारखाने हैं। तो फिर आगे क्या करना होगा और ये क्यों सस्ती होती है उसके बारे में मैं बताता हूँ कि क्या है। जब यहाँ पूरे इंडिया का सबसे बड़ा leather का हब है तो बहुत सारी leather की चीज़ें बनती हैं, जैसे जैकेट बनती है, शूज़ बनते हैं, सीट कवर्स बनते हैं, एक्सपोर्ट होता है, और यहाँ से leather मैन्युफैक्चरिंग होके यूएस में, ब्रिटेन में, ऑस्ट्रेलिया में और तमाम जो डेवलप्ड कंट्री, इंग्लैंड में, हर जगह यहाँ से, यूएई में, दुबई में, हर जगह यहाँ से leather एक्सपोर्ट होता है। leather और leather के प्रोडक्ट भी जो बने होते हैं वो भी एक्सपोर्ट होते हैं। तो क्या होता है, जब उन लेदरों की कटिंग की जाती है, जब उनको काटा जाता है, उनकी शेपिंग की जाती है, उसको एक सीट के फॉर्म में परफॉर्म किया जाता है या कोई चीज़ बिल्डअप की जाती है, तो उसकी कटिंग बहुत सारी निकलती है, पतली पतली, लंबी लंबी। उस लंबी और पतली कटिंग का यूज़ हम लोग बेल्ट में करते हैं, जो kanpur वाले हैं, जो जाजमऊ में, संजय नगर मैंने जगह बताई है वो याद रखना, जा, kanpur, kanpur में जाजमऊ, जाजमऊ में भी संजय नगर के आसपास दो तीन चार किलोमीटर में आपको ढूंढना होगा, ढूंढना होगा। छोटे छोटे कारखाने हैं जो बेल्ट मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और उन कारखानों से आपको बेल्ट लेनी होगी। तो मैं ये पक्का वादा करता हूँ आपसे कि अगर उन कारखानों में आप पहुँच गए तो आपको भारत की सबसे सस्ती बेल्ट मिलेगी, leather, जेन्युइन leather, मतलब वो भी नहीं रैक्सीन। अगर आप दिल्ली या इस जगह कहीं लोगे तो वो रैक्स leather लुक होगा बट होगी रैक्सीन, लेकिन अगर आप kanpur से लोगे तो आपको जेन्युइन leather belt मिलेगी। और फिर आप इसको दिल्ली के होलसेल मार्केट में, मुंबई के होलसेल मार्केट में, सूरत की होलसेल मार्केट में, चेन्नई के होलसेल मार्केट में, यानी बंगलौर के हो, कहीं भी पूरे इंडिया में, चाहे जिस प्रदेश में 28 प्रदेश हैं, एक कम हो गया है 29 में से 28 प्रदेशों में कहीं भी आप जाओगे उसकी होलसेल मार्केट में आप अपनी leather belt बेच सकते हो। इन सब चीज़ों के साथ आप अपनी टैगिंग भी वहाँ करा सकते हो, आसानी से वो टैगिंग भी कर देते हैं। अगर आप चाहोगे तो टैग्स भी मिल जाते हैं, आप टैग बांध दो, पॉलीथीन कवर हो जाता है, आपकी पैकिंग भी हो जाती है, आपके ब्रांड की पैकिंग हो जाती है, आपके नाम से बन जाता है। इतनी सारी सुविधाएं हैं यहाँ पे। बट क्या है कि लोगों को पता नहीं, कोई जागरूक करने वाला नहीं। ये वीडियो आपको ज़रूर फ्री में मिल रहा है, मैं मैं बोल रहा हूँ, आपको लग रहा है एकदम फ्री में वीडियो है, लेकिन ये वीडियो की कीमत एक से डेढ़ लाख रुपए तक हो सकती है। बहुत सारे बिजनेस कोच ऐसे हैं जो सिर्फ आपको छोटी सी झलक दिखाते हैं, आपने खुद देखा होगा यूट्यूब पे, और कहते हैं कि आप मेरी इस कोर्स में आइए, उस कोर्स में आइए, एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए, दो लाख रुपए तक की डिमांड कर लेते हैं दो दो तीन तीन दिन के कोर्स का, जो कि नॉर्मल होता है कि आपको वहाँ एक्सपीरियंसेस बताए जाते हैं। जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं या जो अपने क्षेत्र के महारथी हैं वो अपने अपने एक्सपीरियंस बताते हैं। लेकिन मैं इस वीडियो में या हमारे मेरे चैनल में जितने भी वीडियोस हैं मोस्टली सब में मैंने तरीके बताए हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और मेरा ये तरीका बताने का उद्देश्य सिर्फ इतना है कि मेरे भारत का हर जो, जो नौजवान है उसके हाथ में काम आ जाए, जो उसके रुचि के हो। मैंने बहुत सारे बताए, यानी हो गए करीब सौ वीडियो के आसपास जो बिजनेस आइडियाज़ को जनरेट करते हैं, जो बिजनेस आइडियाज़ देते हैं। तो जो आपकी रुचि का हो, जो आपके पास का हो, जो आप आसानी से कर सको, वो बिजनेस आप अडॉप्ट कर सकते हो। तो बेल्ट में मैंने आपको जगह बता दी, मैंने आपको चीज़ें बता दी और मैंने ये भी बता दिया कि क्यों सस्ता है, क्योंकि यहाँ की जो कटिंग पूरे इंडिया में क्यों नहीं बेल्ट सस्ती बन सकती, वो इसलिए नहीं बन सकती क्योंकि जिस भाव में यहाँ पे जो कूड़ा फेंक दिया जाता है ना leather का, वो बेल्ट बनाने के लिए बहुत उचित होता है और उसी से बेल्ट बना लेते हैं। और वो इतना सस्ता किलो के भाव में मिल जाता है कि ये जो लड़के हैं ना, जो जो मैं बता रहा हूँ, ये जो जो छोटे छोटे कारखाने लगा के लगाए हैं, ये भी दिल्ली और वगैरह भेजते हैं, लेकिन अगर आप उनके कारखाने में पहुँचोगे तो आपको भी दे देंगे। और फिर आपके अंदर वो जुनून आ जाना चाहिए। आप चाहे उसको रोड साइड बेचो, आप चाहे उसको होलसेल मार्केट में बेचो, चाहे आप अपने क्षेत्र की होलसेल मार्केट में बेचो या दिल्ली जैसे बड़े शहर की होलसेल मार्केट में बेचो, आप आसानी से बेच लोगे। बस आपको तरीका पता होना चाहिए कि अपनी मार्केटिंग कैसे करनी है और उधार नहीं देना है। एक बात बहुत ध्यान से रखो, यहाँ आपको नगद मिलेगा, वहाँ भी आप नगद दीजिए। तो जो leather है ना, जो और kanpur इसीलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पे leather मैन्युफैक्चरिंग होती है, leather में प्रोसेसिंग होती है और कहीं नहीं होती। यहाँ से ले लोग ले जाके दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता यहाँ पे अपनी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। यानी कि अगर उन्हें बैग बनाना है या उन्हें जैकेट बनानी है या उन्हें कीमती पर्स बनाने हैं या शूज़ बनाने हैं, तो सब जाता यहीं से leather है, यहाँ या कलकत्ता से, दो जगह से। बाकी मैन्युफैक्चरिंग हर जगह होती है। तो आप अगर यहाँ पे बनी हुई चीज़ें ले लोगे, अगर आप kanpur से वो बेल्ट ले लोगे तो आपको ज़रूर बहुत बहुत फ़ायदा होगा। आ, ये मेरा मानना है और आपको मेरे बताए इस रास्ते पे ज़रूर चलना चाहिए। आपको देखिए, ये एक चीज़ और बताऊं मैं, नेट पे अगर आप सर्च करोगे या IndiaMart पे सर्च करोगे या किसी वेबसाइट पे सर्च करोगे तो आपको ट्रेडर ही मिलने वाले हैं। वो लड़के, वो जो जुनूनी लड़के हैं जो टेनरी में जाते हैं, टेनरी से leather इकट्ठा करते हैं और फिर बेल्ट बनाते हैं ना, वो सबसे सस्ती बेल्ट होती है और वो सबसे सस्ते रेट मिलती है और जेन्युइन leather होता है। उन्हीं से ये लोग खरीद के और फिर आपको देते हैं। तो जब उन्होंने पूरा उसका समझिए क्रीम निकाल ली तो फिर आपको क्या मिलेगा। इसलिए आपको अगर बहुत सस्ता लेना है तो आपको kanpur विजिट करना चाहिए, फिर kanpur में भी आपको जाजमऊ विजिट करना चाहिए और फिर जाजमऊ में भी आपको संजय नगर का क्षेत्र याद रखिए, उस क्षेत्र में 2-3-4 किलोमीटर पे क्षेत्र में विजिट करना चाहिए। फिर वहाँ आपको जो चीज़ें मिलेंगी ना, आप प्योर बिजनेसमैन बन जाओगे। अगर leather की बात करते हैं तो leather का मतलब बेल्ट, पर्स, ये सब चीज़ें यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती हैं, बहुत अच्छे तरीके से मैन्युफैक्चरिंग होती हैं। और आप फिर आप सिर्फ एक बेल्ट की पकड़ लीजिए, आप यहाँ से बेल्ट खरीदिए, अपने क्षेत्र के होलसेल या पूरे इंडिया के किसी भी होलसेल मार्केट में बेल्ट बेचिए, आप बहुत बहुत अच्छे business कर ले जाओगे, बहुत अच्छा पैसा अर्न करोगे। ये मैं जानता हूँ क्योंकि मैं kanpur में रहता हूँ, मैं भी थोड़ा सा leather इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी ऐसे ही अच्छे आइडियाज़ मैं आपको लाता रहूँगा, बताता रहूँगा, देता रहूँगा, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं अगले business Idea तक आपसे विदा चाहता हूँ। नमस्कार।